धोनीर प्रजोन खिलाफ अभियान चलाने वाली राश्टी संस्था सत्या फाउंडेशन ने मंगलवार को केंदरी विद्याले कंचनपूर बरेका और संत अतुरानंद कान्वेड स्कूल गिलट बजार में शोर प्रदुशनक खत्रों के प्रती विद्यारतियों को सजग किया और किसी भी धार्मिक पर विया उत्सों की आड़ में जानलेवा डीजे और पठाके के पूर्ण बहिशकार का संकल्प कराया संत अतुरानंद कान्वेड स्कूल गिलट बजार में विद्यारतियों को समुझ करते हुए सत्या फांडेशन के सच्चिव चेतन उपाध्या ने कहा कि कोई भी परंपरा देश के कानून से उपर नहीं है और उस्सों मनाते समय इस बात का धिहान रखे कि हमारी खुशी मना कानून के मताबिक साइलिंस जोन में यानि स्कूल कॉलेज उपासना इस्थल अस्पताल और कोट के सौ मिटर के दैरे में हौर्न बैंड बाजा आतिर्जबाजी या डीजे का प्रयोग करना पूर्टह प्रतिबंदित है मगर यह भी धिहान रखना हुए कि आज की तारिक मे प्रदूशित वायू, प्रदूशित जल और भयंकर महेंगाई के चलते हैं अधिकांस लोगों को संतूरित भोजय नहीं मिलने करण आबादी का एक बड़ा हिस्सा बिमार है और ऐसे बिमार लोगों की एक बड़ी संख्या घरों में भी रहती है इस नाते हम नागरिकों के सामविक जिम्यदारी कहीं अधिक बढ़ जाती है विशिश्वक्ता के रूप में आमंत्री जुतिशाचार मनीज दूबे ने बच्चों से अपिल किया कि वे दिपावली पर पटाकों का बिल्कुल भी प्रयोग न करें और इसके बजाए कि वल मिट्टी के दिये ही जलाए विद्यार्तियों ने हाथ आगे करके शपत लिया कि किसी भी शादी विवहा, धार्मिक पर्व या उत्सव की आल में जान लेवा डीजे और पटाके का पूल बहिशकार करने है तो अपने घर और आसपास के लोगों को समझाएंगे और जो नहीं मालेगा उसे खिलाब शिक इसको मातम का तेवार बना दिये हैं और हर विद्यार्थी को स्कूलों में जाके हम यहीं जगा रहे हैं कि दिपावली दियों का तेवार हैं देशी मिट्टी के दिये जलाएं और पटाकों का पूर बहिशकार करें और डीजे भी बिल्कुल ना बजाएं और साथी साथ हम ये भी सब को समझा रहे हैं कि साल के 365 दिन मंदिर मस्जिद गुर्दवारा गिर्जादर के बगल में, स्कूल कॉलेज के बगल में, अस्पताल नर्सिंग होंग के पास और पोर्ट का चड़ी के पास, स्कूटर का हर्म बजाना भी जुर्म है, लिहाजा साइलेंस जोन में कोई भी डीजे, लाउड स्पीकर, बेंड बाजार या कोई भी शोर न करें और यही संदेश लेकर सत्या फाउंडेशन अलग-अलग विद्ध्यालियों में जाना है.